हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपने सिविक्स का फर्स्ट लेसन, फर्स्ट जो चैप्टर हमारे पास है वो पावर शेयरिंग है। उसके बारे में पढ़ेंगे कि पावर शेयरिंग क्या होती है। पहले तो बेटा आपको ये जानना ज़रूरी है कि पावर शेयरिंग होती क्या है, ठीक है। पावर मीन्स होता है जो आपको शक्तियाँ मिली हुई हैं, जो आपको पावर मिली हुई है, और शेयरिंग मीन्स होता है बांटना, ठीक है। यानी जो चीज़ें आपके पास है उनको शेयर करना, ठीक है। इसी तरह से इस लेसन में हम पावर के बारे में पढ़ेंगे कि किस तरह से यहाँ पे जो अरेंजमेंट है इंडिया में वो आ, किस तरह से यहाँ पे अरेंजमेंट है पावर शेयरिंग का, ठीक है। तो सबसे पहले हम लेते हैं इस लेसन की जो शुरुआत है वो बेल्जियम और श्रीलंका से है कि बेल्जियम और श्रीलंका जो है दो बहुत छोटी कंट्री है, ठीक है। और यहाँ पे क्या क्या रास्ते अपनाए गए पावर को, पावर शेयरिंग को लेके, ठीक है। अब है Belgium is a small country in Europe. जैसे मैंने आपको बताया यूरोप का जो बेल्जियम है वो बहुत छोटा कंट्री है, smaller in area than the state of Haryana. ये एरिया में इतना छोटा है जितना कि हमारा स्टेट हरियाणा है। It has border with Netherland, France and Germany. और इसका जो बॉर्डर लगे हुए हैं, इससे जो बॉर्डर लगे हुए हैं वो नीदरलैंड से लगा हुआ है, फ्रांस से लगा हुआ है, जर्मनी से लगा हुआ है। It has a population of little over one crore. और इसकी जो पॉपुलेशन है वन करोड़ है, about half the population of Haryana. यानी जबकि जो हरियाणा के हमारे जो हमारा जो स्टेट है उसकी जो पॉपुलेशन है इसके डबल है, ठीक है। और बेल्जियम की इससे आधी है। The ethnic composition of this small country is very complex. इसका जो एथनिक कंपोजिशन है, यहाँ पे जो जाति है, यहाँ पे जो धर्म है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। Of the country's total population 59% in the Flemish lives in the Flemish region and speak Dutch language. इस कंट्री का, बेल्जियम कंट्री की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो टोटल पॉपुलेशन का 59% जो लोग हैं वो फ्लेमिश रीजन में रहते हैं और डच लैंग्वेज बोलने वाले हैं। यानी कि जो फ्लेमिश रीजन में रहने वाले लोग हैं वो कौन सी भाषा को बोलते हैं, डच लैंग्वेज को बोलते हैं, ठीक है। Another 40% people lives in a Wallonia region, जबकि जो फोर्टी परसेंट पीपुल हैं वो वोलोनिया रीजन में रहते हैं और फ्रेंच भाषा को बोलते हैं। यानी 59% डच लैंग्वेज बोलते हैं और 40% जो लोग हैं वो फ्रेंच लैंग्वेज को बोलते हैं। और दो रीजन में ये बटे हुए हैं, एक फ्लेमिश रीजन और दूसरा वोलोनिया रीजन, ठीक है। अब one percent of the Belgium speak German, जबकि एक परसेंट जो बेल्जियंस हैं वो कौन सी भाषा का यूज़ करते हैं, जर्मन लैंग्वेज का यूज़ करते हैं, ठीक है। In the capital city Brussels, 80% people speak French while 20% are Dutch speaking. जबकि इसके जो कैपिटल सिटी है, यानी जो बेल्जियम की जो कैपिटल सिटी ब्रुसेल है, और वहाँ पे जस्ट अपोजिट है बेल्जियम से, वहाँ पे जो 80% पीपल है वो फ्रेंच बोलते हैं, जबकि यहाँ पे 59%, यहाँ पे मेजॉरिटी बेल्जियम में मेजोरिटी किसकी है? डच लैंग्वेज बोलने वाले की, जबकि ब्रुसेल में मेजोरिटी किसकी है? फ्रेंच लैंग्वेज बोलने वाली। यानी कि वहाँ पे 80 परसेंट जो लोग हैं वो फ्रेंच लैंग्वेज बोलते हैं, जबकि 20 परसेंट लोग जो हैं वो डच स्पीकर हैं, यानी डच भाषा को बोलने वाले हैं, ठीक है। The minority French speaking community community were relatively rich and powerful. और जो माइनॉरिटी फ्रेंच स्पीकिंग कम्युनिटी है वो रिच है, पावरफुल है। This were resented by the Dutch speaking community. और वो बार बार जो डच स्पीकर कम्युनिटी है उनके द्वारा उनको क्या किया जाता है, उनको आ, उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया जाता है। Who got the benefit of economic development and education much later, जिनको इकोनॉमिक डेवलपमेंट और जो एजुकेशन है बहुत देर में मिली, इसलिए वो उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं करते हैं। This led to tension between the Dutch speaking and French speaking communities. और इसका नतीजा ये हुआ कि दोनों कम्युनिटीज के बीच में, फ्रेंच स्पीकर्स के बीच में और डच स्पीकर्स के बीच में क्या आई, दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होने लगा। ड्यूरिंग the 1950 and 1960, किस कौन कौन से ईयर्स के बीच में, 1950 से लेके 1960 तक जो डच स्पीकर्स थे और जो फ्रेंच स्पीकर्स थे, इन दोनों के बीच में टेंशन होने लगा, ठीक है। The tension between the two communities was more acute in Brussels. और ऐसा ही जो टेंशन था वो जो ब्रुसेल जो कैपिटल सिटी है बेल्जियम की, उसमें बहुत ज़्यादा एक्यूट था। Brussels presented a special problem. और ब्रुसेल की एक स्पेशल प्रॉब्लम थी। The Dutch speaking people continued a majority in the country, ठीक है, क्योंकि जो डच स्पीकर्स थे वो कंट्री में तो मेजोरिटी थे, but a minority in the capital. लेकिन आपने देखा कि भाई बेल्जियम में तो डच स्पीकर की मेजोरिटी थी, ठीक है, लेकिन जो ब्रुसेल कैपिटल थी बेल्जियम की, वहां पे ये माइनॉरिटी थी, ठीक है। Let us compare this to the situation in another country. अब ये तो हमने पढ़ा किसके बारे में कि वहां पे क्या क्या प्रॉब्लम थी, कैसा कैसा था बेल्जियम में। अब हम एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, कहाँ का, श्रीलंका का, ठीक है। दूसरी कंट्री के बाद जो बहुत ही छोटा कंट्री है, आपने देखा होगा आप, आपके मैप में बिल्कुल नीचे में आपको बहुत छोटा सा, हमारा जो कंट्री है वास्ट कंट्री है, और उसके नीचे एक छोटा सा कंट्री दिखाई देता है, वो श्रीलंका। तो श्रीलंका बहुत छोटा कंट्री है, लेकिन ठीक है वहां पे भी क्या है, वेरिएशन था, ठीक है। तो let us compare this this to the situation in another country. अब दूसरी कंट्री से हम इस सिचुएशन को कंपेयर करते हैं। Sri Lanka is an island nation, और आपको मालूम है श्रीलंका क्या है, आइलैंड नेशन है। Just a few kilometres of the southern coast, southern coast of Tamil Nadu. और आपको पता है हमारा जो सबसे लास्ट तमिलनाडु है, uh, उससे कुछ ही किलोमीटर ये दूर है सदर्न कोस्ट से। It has about two crore people, और यहाँ की जो पॉपुलेशन है श्रीलंका की दो करोड़ है, about the same as in Haryana, जितना कि हमारे स्टेट हरियाणा की है, ठीक है। Like other nation in the South Asia region, दूसरे नेशन के तरह ही जो साउथ एशिया रीजन के जो दूसरे नेशन है उन्हीं की तरह Sri Lanka has a diverse population. Sri Lanka में भी क्या है, बहुत सारी अलग अलग तरह की पॉपुलेशन है। The major social groups are इन सिन्हाला स्पीकर और वहाँ पे जो मेजोरिटी है, जो मेजर सोशल ग्रुप है वहाँ पे, वो सिन्हाला का, सिन्हाला स्पीकर का है, जो कितना है जिनका परसेंटेज कितना है सेवेंटी फोर परसेंट यानी सिन्हाला स्पीकर जो है वहाँ पे मेजोरिटी वो सेवेंटी फोर परसेंट लोग ऐसे हैं जो सिन्हाला स्पीकर हैं, ठीक है। एंड the Tamil speaker और जो तमिल स्पीकर हैं वो एटीन परसेंट हैं। Among Tamils there are two sub group अब तमिल में भी क्या है, पहले तो ये एटीन परसेंट है, इनकी माइनॉरिटी है, और तमिल में भी दो ग्रुप सब ग्रुप हैं इसके, Tamil native of the country, ठीक है। जो तमिल नेटिव हैं, यानी कि जो तमिल नेटिव हैं, मीन्स जो कंट्री के तमिल नेटिव हैं, आर कॉल्ड श्रीलंकन तमिल, जो वहीं के लोग हैं, यानी कि जो श्रीलंका में ही पैदा हुए हैं, वहीं के लोग हैं, वो क्या है, उनको श्रीलंकन तमिल कहा गया है, जिनकी, जिनका परसेंटेज कितना है, थर्टीन परसेंट है, ठीक है। The rest whose forefather came from India as plantation worker during colonial period are called Indian Tamil. और बाकी के जो हैं वो इंडिया से आए हैं, खास करके तमिलनाडु से गए हैं और तमिलनाडु से उनको ले जाया गया है एज ए प्लांटेशन वर्कर के रूप में, ठीक है। उनके फोर फादर गए हैं वहाँ पे कॉलोनियल पीरियड के टाइम में, तो उनको क्या कहा गया, क्या नाम दिया गया है, इंडियन तमिल के नाम से, ठीक है। जो वहीं के लोग हैं उनको कहा गया है श्रीलंकन तमिल, और जो इंडिया से गए हैं उनको कहा गया है इंडियन तमिल, ठीक है। As you can see from the map, Sri Lankan Tamils are concentrated in the north and east of the country, ठीक है। आप जैसे कि मैप में देख रहे हैं, आपने श्रीलंका का मैप अगर आपको दिख रहा है, आप देख रहे हैं, तो जो श्रीलंकन तमिल्स हैं, जो श्रीलंकन जो श्रीलंकन तमिल्स है वो कंसंट्रेटेड हैं नॉर्थ में और ईस्ट ऑफ द कंट्री में, श्रीलंका के ईस्ट में, ठीक है। Most of the Sinhala speaking people are Buddhist. अधिकांश जो सिन्हाला स्पीकर्स हैं, यानी जो सिन्हाला लैंग्वेज को बोलने वाले हैं, वो कौन सा रिलीजन फॉलो करते हैं, वो बुद्धिस्ट हैं, यानी बुद्ध धर्म को फॉलो करते हैं। While most of the Tamils are Hindu और मुस्लिम। और जबकि जो तमिल्स हैं वहाँ पे जो तमिल जो लोग हैं, या तो वो हिंदू हैं या फिर वो मुस्लिम हैं, यानी उनका जो रिलीजन है या तो हिंदू है या फिर उनमें से कुछ जो तमिल्स हैं वो हिंदू हैं, कुछ तमिल क्या हैं, मुस्लिम हैं। जबकि सिन्हाला स्पीकर क्या हैं, अधिकांश बुद्धिस्ट हैं, ठीक है। There are about seven percent Christian, उनमें से सेवन परसेंट कौन से लोग हैं, क्रिश्चियन भी हैं, who are both Tamil and Sinhala, जो दोनों भाषा के हैं, कुछ तमिल बोलने वाले हैं, कुछ तमिल्स हैं, कुछ सिन्हाला बोलने वाले हैं, ठीक है। Just imagine what could happen in situation like this. अब आप इमेजिन कर सकते हो कि क्या होता अगर ऐसी सिचुएशन किसी कंट्री में होती है। In Belgium the the Dutch community could take advantage of its numeric majority. अगर आप देखेंगे कि जो क्या है, जो बेल्जियम है वहाँ पे जो डच हैं वो क्या है, उनकी जो मेजोरिटी है तो उनको उसका एडवांटेज मिला है। And force its will on the French and German speaking population. अब क्योंकि वो मेजोरिटी है तो वो क्या कर सकते हैं, जो फ्रेंच पीपल हैं और जो जर्मन पीपल स्पीकर्स हैं, जर्मन स्पीकिंग पॉपुलेशन है उन पे अपनी, अपना डोमिनेशन कर सकते हैं, ठीक है। This would push the conflict among communities further. अगर वो ऐसा करते हैं, ठीक है भाई, ये इमेजिन किया गया है कि जो डच स्पीकर्स हैं उनकी मेजोरिटी क्योंकि बेल्जियम में है, और अगर वो फ्रेंच पे और जर्मन स्पीकिंग जो पीपल हैं उन पे अप, अपनी अगर मेजोरिटी अपने अपना अगर डोमिनेशन वो फोर्स करते हैं तो उससे क्या होगा, दोनों तीनों कम्युनिटीज़ के बीच में क्या हो जाएगा, कॉन्फ्लिक्ट होगा। This could lead to a very massive partition of the country. और ऐसा हो सकता है अगर क्या होगा, कॉन्फ्लिक्ट होगा तो इससे क्या होगा, कंट्री का पार्टीशन भी हो सकता है, बंटवारा भी हो सकता है। Both the side would claim control over Brussels. अब दोनों तरफ से क्या होगा भाई, फ्रेंच कहेंगे कि ब्रुसेल हमारा है और जो डच कहेंगे, डच डच कहेंगे कि ब्रुसेल हमारा है, तो दोनों तरफ से क्लेम होगा ब्रुसेल के लिए। In Sri Lanka the Sinhala community enjoy an even bigger majority. अब आपने श्रीलंका में देखा कि वहाँ पे जो सिन्हाला कम्युनिटी है वो मेजोरिटी है and could impose its will on the entire country. और वो क्या कर सकती है, पूरे कंट्री पे अपना जो पावर है, अपनी जो विल है उसको पूरे कंट्री पे इम्पोज कर सकती है। Now let us look at what happen in both these countries. अब हम आगे पढ़ेंगे कि देखते हैं इस सिचुएशन में भाई इतना सारा यहाँ पे डाइवर्सिटी है, अलग लैंग्वेज लैंग्वेस्टिक डाइवर्सिटी है, रिलीजन डाइवर्सिटी है, तो इस इस डाइवर्सिटी में इन दोनों कंट्री के साथ क्या हुआ, अब ये आप आगे अगली वीडियो में पढ़ोगे।